10 नौंबर 1908 को कनायलाल दत शहीद होए वे भारती स्वतंतरता संग्राम के क्रांतिकारी थे युगांदर नामसे क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था के माध्यम से कनायलाल क्रांतिकारी कतिविधियों में सक्री हो गए अप्रेल 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल चाकी ने मुझफरपुर में किंग्स फोर्ट पर आकरमण किया इसी सिलसले में मैं 1908 को ही कनाईलाल दत, अर्विंद घोष, बारिंदर कुमार समित अन्निक रान्तिकारियों को गिरफतार किया गया इस घटना के दोरान उन्होंने जेल के अंदर एक मुखविर की हत्या की, जिसके तहत कनाईलाल दत पर हत्या का मुकद्मा चला और अंत में आज ही के दिन कनाईलाल को फांसे की सजा दी गई और वे देश के लिए शहीद हो गए 10 नौंबर साल 1929 को दत्तो पंत ठेंगडी का जन्म महराष्ट के वर्धा में हुआ वे भारत के राष्टवादी ट्रेड यूनियन नेता, भारती मजदूर संग, स्वदेशी जागरण मंच और भारती किसान संग के संस्थापक थे साल 1949 में अखिल भारती विद्यारती परिशत की स्थापना की आपचारिक घोशना की गई दत्तो पंत को विद्यारती परिशत के संस्थापक सदस्य और नाकपुर विधर्ब के प्रदेशा धक्ष के नाते जिम्मेदारी दी गई साल 1989 में उन्होंने राजस्थान के कोटा में किसानों के अखिल भारती संगठन की स्थापना की 10 नौंबर साल 2002 से विश्व विज्यान दिवस मनाने की शुरुआत हुई साल 1999 में आयोजित विश्व विज्यान सम्मेलन में इस दिन को मनाने का प्रस्थाव रखा गया इसके बाद युनसको द्वारा साल 2001 में इस दिवस की घोशना की गई समाज में विज्यान की महत्तुपून भूमिका और उभरते विज्यानिक मुद्धू पर जनता को जागरुक करने के लिए युनसको द्वारा हर साल यह दिवस मनाया जाता है यह दिन विज्ञान के महत्त को रिखंकित करते हुए सभी वैज्ञानिकों, शोधार्तियों और विध्यार्तियों को एक सान जोडने का प्रयास करता है